आजरीने गिरामी, देहली के पास एक बहुत बड़ा जंगल है हमारोब जानते हैं जैसे के हमारे मुल्क जो वजीर आजम है वो कौन है हमारे मुल्कों की सदारत किसके हाथ में है या हमारे मुल्कों की बादशाहत किसके हाथ में आप लोग ये भी जानते हैं कि जंगल का राजा किसे कहते है शेर, जंगल का राजा शेर होता है अब तो जो देहली के पास जो एक जंगल है वहाँ पर जो एक शेर है वो वहां का राजा है लेकिन मसाला यह है कि वो बुड़ा हो चुका है उसकी मैयाद खत्म होना चाहती है तो चुनांचे जो जंगल के सभी जानुवर बहुत फिक्रमंद है कि हम अपना अगला राजा किसे मुन्तखब करे लेहाज़ा तमाम ही जानुवर मिटिंग बुलाते है कि हमें अपने आएंदा अगले राजा का इntखाब करना है पता नहीं हमारे राजा कभ इनका इंतिकाल हो जाए चुनांचे वो मिटिंग बुलाते हैं सभी से राए मांगते हैं कि फरमाईए हमारा अगला राजा कौन होगा सब अपने अपने एतिबार से जो है राय देते हैं कि ये होगा ये होगा ये होगा उसी महफिल में गधे मिया भी होते है जब उनका नमबर आता है तो उनसे पुछते कि कहो हमारा अगला राजा किसे बनाया जाए तो घदे मिया खड़े उकर कहते कि भाईयों और बहनों मैं चाहता हूँ कि इस मरतबा इस जंगल का राजा मुझे को बना दिया जाए अब उसी मिटिंग में जो है एक लोमणी भी बैटी हुई होती है लोमणी खड़ी होती है और कहती है कि घदे मिया ये जंगल है हिंदुस्तान नहीं तो आईए दोस्तों मैं गड़बर मालेगावी साहब को इस मुशारे में गड़बर पैदा करने के लिए आवास दे रहा हूँ कि सर्दी के आदी रात अभी कल की बात है निकली मेरी बारात अभी कल की बात है और सालीसे छेड चार हुईती खुशी- खुशी सालीसे छेड चार हुईती खुशी- खुशी भीवी ने मारी लात अस्सलाम अलेगू एक मतल़ एक शेड समात कर ले हाँ धो कर लाया आवरों का माल अपना समझ कर उड़ाएंगे दिल में जो अपने आएंगा जी भर के खाएंगे और गड़बड है ऐसा हो ऐसा समझना हमें फुजूल किसका दिया है यार जो तेरा डुबाएंगे किसका दिया है यार जो तेरा डुबाएंगे क्या बात है एक मतला एक शरोड समात कर लेके रोज आए घर वो मेरे रोज आए घर वो मेरे और मेरी जान खाए रोज आए घर वो मेरे और मेरी जान खाए सालू चबाए गुटका और साली पान खाए गडबड करोंगे कब तक तुम उनकी मेजबानी मेहनत करे है मुरगा अंडे सुभान खाए मेहनत करे है मुरगा अंडे सुभान खाए और एक मतला एक शरी भी समात कर लेके मुझे एक वक्त में मुझे एक वक्त में दोनों तरफ दावत में जाना है मुझे एक वक्त में दोनों तरफ दावत में जाना है इधर भी दाल खाना है उधर भी दाल खाना है क्या अबाद मुझे एक वक्त में दोनों तरफ दावत में जाना है कौन सा दाल खाना अभी खाऊंगो तो पता चलेगा मुझे एक वक्त में दोनों तरफ दावत में जाना है इधर भी दाल खाना है उधर भी दाल खाना है और परेशा हूं के पहले किसके घर जाऊं मैं गडबड इधर रुकसार रहती है इधर शबनम शबाना है क्या बात है मुझे एक वक्त में दोनों तरफ दावत में जाना है मुझे एक वक्त में दोनों तरफ दावत में जाना है इधर भी दाल खाना है उधर भी दाल खाना है अब परेशा हूं के पहले किसके घर जाऊं मैं गडबड इधर रुकसार रहती है उधर शबनम शबाना है एक मतलब एक शेर और यह भी समात कर ले कि है जो बैगन के जैसा वरम नाक में क्या बात है है जो बैगन के जैसा वरम नाक में शेर सुन-सुन के आया है दम नाक में है जो बैगन के जैसा वरम नाक में शेर सुनसुन के आया है दमनाक में और कम हुए गरना बेगम खराटे तेरे है जो बेंगन के जैसा वरमनाक में शेर सुनसुन के आया है दमनाक में और कम हुए गरना बेगम खराटे तेरे मैं किसी दिन लगा दूँगा बमनाक में क्या बात है मैं किसी दिन लगा दूँगा बम नाक में एक मतलब एक शेरे भी समात कर ले के तरक्की में तो अमरीका कभी जापान आगे है सरे फेरिस्त है एक मुल्क गड़बड में घुटाले में एक मर्तब एक शेर में पड़ रहा था पोलिस वाले आये और बोले तुमने हिंदूस्तान को गड़बडड़ गोठाले वाला मुल्क का मैंने का मैंने मुल्क का नाम तो नहीं लिया बोले तुम तो ऐसे वो रचेशे उमकों मालूमी नहीं रहा था कौन गडबड गोटाले गड़ता तो तरक्की में तरक्की में तो अमरीका कभी जापान आगे है सरे फेरिस्त है एक मुल्क गडबड में गोटाले में और कभी सरकस का जोकर तो कभी भालू वो बंदर वो कभी सरकस का जोकर वो कभी भालू वो बंदर वो कई खुबी नजर आती है मुझको मेरे साले में क्या आगार कई खुबी नजर आती है मुझको मेरे साले में नहीं मैं मार खा खा अकर पक्का हो गया हूँ यह कमेटी का हुक्म है बरदास्ट कर ले कि लुटना जाए लुटना जाए तेरी जवानी पपु भाग कल तेरी पतलून भटी थी जगड़े में आज भी होगी खीचा तानी पपु भाग चौरा हे पर छेड़ दिया उठा नकाब तो निकली नानी पपु और मामू के चटान पर फोले थे अंडे मामू के चटान पर फोले थे अंडे धोन रही है तुझको मुमानी पपु और मामू के चटान पर फोले थे अंडे धोन रही है तुझको मुमानी पपु भाग एक मतलए चंद शेर और कमेटी की फर्माईश पढ़ता होगा पढ़ूँगा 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 किंती पढ़ूँगा एक मतलए चंद शेर समात कर ले ये कमेटी की फर्माईश है कि आदा ढकन देशी पीकर आदा ढकन देशी चूरन आदा ढकन देशी पीकर आडा तेडा फटरा क्या आदा ढकन देशी पीकर आडा तेडा फटरा क्या शेर के आगे काले बंदर आडा तेडा फटरा क्या शेर के आगे काले बंदर आडा तेडा फटरा क्या और चोरी चोरी सीना जोरी, वारे वा अंदे रही है, सिंगल फसली मूबन कर, आडा तेड़ा फटरा क्या, बे ढंगी आवाज सुना तो किचन से चिलाया चमचा, बे ढंगी आवाज सुना तो किचन से चिलाया चमचा, बिन पेंदे के खाली कुकर, आडा तेड़ा फटरा क् बिन पेंदे के खाली कुकर आडा तेड़ा फट रहा क्या और गांजा पीकर धंक्या दे रहा गांजा पीकर धंक्या दे रहा सीधे साधे लोगों को क्या बात गांजा पीकर धंक्या दे रहा सीधे साधे लोगों को भूल गया क्या मेरी टककर, आडा तेडा भटरा गया, भूल गया क्या मेरी टककर, आडा तेडा भटरा गया, और चीटिंग कर रहा, मीटिंग कर रहा, चीटिंग कर रहा, मीटिंग कर रहा, इसकी उससे सटिंग कर रहा, चीटिंग कर रहा, मीटिंग कर रहा, इसकी उससे सट कर रहा पहले था गडबड का पंटर हाडा त्वट रहा गया पहले था गडबड का उंटर गिंथी समात कर ले अधिर के तो अर लिए गिंती गिंती समात कर ले था एक मर्तबह कुछ सिंगर इस्कुल में इंटर्व्यू दे रहे थे बच्चों को गिंती पड़ा कर सबसे पहले हमारे अलताब राजा वो बच्चों किंती पड़ा रहे किस तरह पड़ा है एक दो तीन चार पांच छे साथ नाओ दस ग्यारा बारा तेरा चाउदा पंदरा सोला सतरा अठरा प्रिंसिबल साब बले यह क्या है बले अपना रंग इसा ही है प्रिंसिबल साब बले नहीं चलेंगा किनारे बैठो अता उल्ला खान साब आए वो बच्चों किंती पड़ा प्रिंसिबल साब बले यह क्या बले अपना रंग इसा ही है बले नहीं चलेंगा किनारे बेठो हमेशे रसमिया जी आए वो बच्चों किंती पड़ा रहे है वो किस तरह पड़ाए है पलाओ गिंती या बैर एक दो तीन चार एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नवद जारा बारा तेरा पांच छे साथ आट नवद जारा बारा तेरा चाउंदा पंदरा प्रिंसिबल साहब बले रही है क्या बले अपना रंग भी है इसा ही है बले नई शेलेंगा किनारे बैठो पंडिच जी बैठे थे वो गिंती पड़ा रहे बच्चों को पंडिच जी किस तरह पड़ा रहे एद दो तीन चार पांच छे साथ आट नवद ज्यारा बारा तेरा बोलो चाउदा पंदरा सोला क्या बाद है जिंदा बाद जिंदा बाद प्रिंसिबल साब बले पंडिच आप भी बले अपना रंग यह साइए बले आर नहीं चलेंगा तुम भी किनारे बेठो प्रिंसिबल साब खुद खड़े हुए बले मैं बताता हूं किस तरह गिंती पड़ा ही जाती है और उतनी देर में मोहमद रफी साब उनके अंदर दा आए बले साथ आड़ नोवड़ आस ग्यारा बारा तेरा चौदा पारा जोड़ आख दो बहुत शक्याँ मैं उन्ही को आवास देने के लिए यहां पर आया हूँ पुर्जोर ताले में इस्तेकबाल केजिए गर्बर साहब से गुजारिश है कुछ मुक्तसर सा कलाम आप और पेश कर भीजिए संदल और यह धर्मा नना भामरे साहब की जानिब से हदिया एक खुलूस गर्बर मालेगावी साहब की खिदमत में हाँ बढ़ते बढ़ते लो बढ़ गई मैं ऐसा तो नहीं बोला हाँ पढ़ते पढ़ते यारो मुझे नोट मिली है हाँ बढ़ते बढ़ते यारो ये बात बढ़ी है फिर आज मुझे बेगम की लात पढ़ी है सब सूज गए हाथ भी और पैर भी मेरे एक बार पढ़ो संसे मेरी आँख लडी है डेरिंग तो इतनी करती है क्यों मुझे का पता है तो एक रोज उठाओंगा तेरे बाप का संदल एक रोज उठाओंगा तेरे बाप का संदल सुनले बेगम अवे सुन बे साले एक रोज उठाओंगा तेरे बाप का संदल कानों में शिकायत की सदा गूंज रही है हर लड़की तेरे घर का पता पूछ रही है कानों में शिकायत की सदा गुंज रही है हर लड़की तेरे घर का पता पूछ रही है बावा ने तेरे छेडा था चौरा है पे जिसको कल से वो भी कारन भी उसे धोण रही है धोण रही है खाएगा दुमारा वो किसी लेडी का सेंडल एक रोज उठाऊंगा तेरे बाप का संदल एक रोज उठाऊंगा तेरे बाप का संदल सर पर नहीं है बाल वो सलमान बना है आखों में मोतिया है करीना में भिडा है सर पर नहीं है बाल वो सलमान बना है आखों में मोतिया है करीना में भिडा है फिर कैसे उसे मानुशा रुख का बदल में वैसे तो कहीं बार वो बस्ती में पिटा है सूरत से तो लगता है वो नेपाली का मंडल एक रोज उठाऊंगा तेरे बाप का संदल एक रोज उठाऊंगा तेरे बाप का संदल लगता है तेरा बाप मुझे चोर उचका करता है पड़ो संसे भी वो नेन मटका क्या बात लगता है तेरा बाप मुझे चोर उचका करता है पड़ो संसे भी वो नेन मटका जाएगा जहां करके वो गड़ बड़ ही आएगा देखाना मैंने उसकी तरह दुनिया में लुका दुनिया में लुका वो रोज चुराता है मेरा बीडी का बंडल